दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिस मौरिस ने भारत के युवा विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत की तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि वह किसी भी क्रम पर खेलने के लिए सक्षम हैं। आईपीएल के 12वें सत्र के लिए दिल्ली कैपिटल्स टीम के सदस्य मॉरिस ने यहां Feroz Shah Kotla मैदान पर कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले अपनी टीम के तीसरे मैच में खेलने की उम्मीद जताई है। यह पूछे जाने पर कि उनके शामिल होने से क्या बल्लेबाजी क्रम में पंत के क्रम पर कोई असर पड़ेगा, मॉरिस ने कहा, ऋषभ उसी तरह खेलेंगे चाहे उनका बल्लेबाजी क्रम कोई भी हो। आक्रामक खेलना उनका स्वाभाविक खेल है और जिस पोजीशन में वह खेलते हैं उसका टी बीस में कोई मायने नहीं है क्योंकि उनके अंदर किसी भी बल्लेबाजी क्रम में खेलने की क्षमता है। मेरी भूमिका जोरदार शॉट खेलने वाले और डेथ ओवर में रन्स को करने की रहेगी। IPL 2019 डीसी वीएस केकेआर कुछ ऐसा हो सकता है। दिल्ली कोलकाता का प्लेइंग से दिल्ली टीम ने 2019 की नीलामी से पहले क्रिस मौरिस को रिटेन किया था। डेथ ओवरों में अपनी सटीक यॉर्कर के लिए मशहूर मॉरिस ने अब तक आईपीएल में बावन मैचों में छप्पन विकेट लिए हैं। मॉरिस ने कहा, मैं एक ऑलराउंडर के रूप में अपना योगदान देने के लिए तैयार हूं। मेरे लिए डेथ ओवरों में गेंदबाजी करना महत्वपूर्ण रहेगा। मैं सटीक यॉर्कर से बल्लेबाजों को काबू रखना चाहूंगा। रसेल की चुनौती का सामना करने के लिए तैयार क्रिस मौरिस ने कहा है कि वह इस मैच में हरफन मौला खिलाड़ी आंद्रे रसेल की चुनौती का सामना करने के लिए तैयार हैं। मॉरिस कहा, वह रसेल एक शानदार प्रतिभाशाली खिलाड़ी हैं। यह उस तरह का मामला है कि अगर वह चूके तो मैं मारूंगा। मेरा दिमाग समय के साथ काम कर रहा है और मैं अपने ट्रेनिंग पर भरोसा करना चाहूंगा। उन्होंने कहा, हमें एक समान काम मिले हुए हैं। वह थोड़ी तेज बल्लेबाजी करते हैं। हमारा काम छक्के लगाना और विकेट लेना है, लेकिन एक बल्लेबाज के रूप में शायद मुझसे ज्यादा उन पर जिम्मेदारी है। यह पूछे जाने पर कि वह नए गेंद से गेंदबाजी करना पसंद करेंगे या फिर डेथ ओवरों में, उन्होंने कहा, मैंने अपनी भूमिका को लेकर अभी बात नहीं की है, लेकिन मैं ऑलराउंडर की भूमिका निभाना चाहता हूं। मुझे नहीं लगता है कि मैं नई गेंद से गेंदबाजी करूंगा या फिर डेथ ओवरों में करूंगा। मैं टीम में थोड़ी ऊर्जा लाना चाहता हूं और मैं इसके लिए उत्साहित हूं। IPL 2019 डीसी वीएस केकेआर दिल्ली में हैट्रिक पर कोलकाता की निगाहें कब कहां कैसे देखें मैच। कोटला का विकेट इस सीजन में थोड़ी धीमी है और मॉरिस ने भी इस बात पर सहमति जताई है। उन्होंने कहा, सबसे बड़ा अंतर यह है कि यह विकेट थोड़ी धीमी है और यह टर्न होती है। मॉरिस के आने से विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत की बल्लेबाजी क्रम में बदलाव हो सकता है। मॉरिस ने कहा कि पंत एक अच्छे बल्लेबाज हैं और वह किसी भी स्थिति में बल्लेबाजी कर सकते हैं।